नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पृथ्वी एंड कैसे हो सभी फिट एंड फाइन। सो आज हम बात करेंगे लाहौर अधिवेशन के बारे में। यह कांग्रेस का बहुत ही इंपॉर्टेंट अधिवेशन था और हमारे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि उस समय कांग्रेस के सालाना अधिवेशन हुआ करते थे। कांग्रेस के जो नेता है वो साल में एक बार एक मंच पर आकर इकट्ठा हो जाते थे। सो उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस का जो सालाना अधिवेशन है वो लाहौर में होता है। उसमें भारत पाकिस्तान का विभाजन नहीं हुआ था। जो पंजाब प्रांत था वो बहुत बड़ा था और पंजाब प्रांत की राजधानी लाहौर थी। लाहौर रावी नदी के तट पर बसा हुआ एक शहर है और इसी शहर में उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का सालाना अधिवेशन होता है, जिसे हम कहते हैं कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता करते हैं वो पंडित जवाहरलाल नेहरू करते हैं। लाहौर अधिवेशन इसलिए इंपॉर्टेंट था क्योंकि इसी अधिवेशन में कांग्रेस ने अपना जो लक्ष्य था, अपना जो एम था वो बदल दिया था। कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन में अपना जो एम बनाया, अपना जो लक्ष्य बनाया, वो बनाया पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज मतलब पूरी तरह स्वतंत्रता। आपको पता है कि इससे पहले कांग्रेस ने अपना जो लक्ष्य था, अपना जो एम था वो था औपनिवेशिक स्वराज या डोमिनियन स्टेटस को प्राप्त करना, मतलब अंग्रेजों के अधीन रहकर जो है भारत में अपना शासन चलाना। मतलब भारत पर जो है वो ब्रिटेन का अधिकार होगा और भारत में जो सरकार चलाएंगे वो भारतीय चलाएंगे। लेकिन जब लाहौर का अधिवेशन होता है तो सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं के प्रयासों से और कांग्रेस जो है अपना लक्ष्य चेंज कर देती है, क्योंकि उसमें जो लाहौर का अधिवेशन होता है उसमें जवाहरलाल नेहरू ही जो है वो कांग्रेस का अध्यक्षता कर रहे होते हैं और कांग्रेस जो है अपना लक्ष्य चेंज कर देती है और अपना जो लक्ष्य वो बनाती है वो पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज को बना देती है। क्योंकि पूर्ण स्वराज के विचार को लोकप्रिय बनाने में जवाहरलाल नेहरू जी का भी बहुत बड़ा हाथ था। और जो कांग्रेस का अधिवेशन होता है, जो लाहौर का अधिवेशन होता है, उसकी अध्यक्षता करने के लिए या उसका अध्यक्ष बनने के लिए जवाहरलाल नेहरू को सबसे ज़्यादा सपोर्ट महात्मा गांधी करते हैं। कांग्रेस में केवल आपको बताएं उस समय अठारह प्रांतीय कांग्रेस समितियां हुआ करती थी, जिसमें केवल तीन ही कांग्रेस प्रांतीय कांग्रेस समितियों का जो सपोर्ट था वो जवाहरलाल नेहरू जी को था। लेकिन उस समय के जो युवा जो लोग थे या युवा जो, जो यूथ थे भारत के, वो जवाहरलाल नेहरू को बहुत फॉलो करते थे और उन्हीं के उन्हीं को देखते हुए महात्मा गांधी को महात्मा गांधी जी ने जवाहरलाल नेहरू को जो है वो कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने के लिए जो वो सपोर्ट किया था। और साथ ही साथ जो जवाहरलाल नेहरू जी थे उन्होंने जो है पूर्ण स्वराज के जो विचार है उसको लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। और कांग्रेस ने भी अपना मुख्य लक्ष्य जो है वो पूर्ण स्वराज को बनाना बनाने का निश्चय कर लिया था। अब बात करते हैं कि लाहौर अधिवेशन में जो प्रस्ताव पास किए गए उनके बारे में। सबसे पहले इस लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने कहा कि हम गोलमेज सम्मेलनों का बहिष्कार करेंगे। आपको पता है कि जब साइमन कमीशन भारत आया था तो भारतीयों ने उसका विरोध किया था क्योंकि उसमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं किया गया था। तो जब कांग्रेस जो साइमन कमीशन है वो अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है तो इसमें साइमन कमीशन ने क्या कहा था कि इस रिपोर्ट पर डिस्कशन करने के लिए लंदन में गोलमेज सम्मेलनें सम्मेलनों का आयोजन किया जाएगा। जब कांग्रेस जो है लाहौर अधिवेशन करती है तो इसी अधिवेशन में कांग्रेस के द्वारा कहा जाता है कि जो गोलमेज सम्मेलन होगी होंगी उनका जो है हम क्या करेंगे, बहिष्कार करेंगे, उसका विरोध करेंगे, हम उसमें भाग नहीं लेंगे। इसका दूसरा प्रस्ताव जो है लाहौर अधिवेशन में पास किया गया वो था पूर्ण स्वराज का। वो मैंने आपको बता दिया कि पहले जो है कांग्रेस जो है वो डोमिनियन स्टेटस को प्राप्त करना जो है कांग्रेस का लक्ष्य था, लेकिन लाहौर अधिवेशन में जो है इसका जो लक्ष्य घोषित किया गया वो पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता को घोषित किया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने पर जो है लाहौर अधिवेशन में बात की गई और इसका पूरा का पूरा जिम्मा जो है वो महात्मा गांधी को सौंप दिया कि आप ही डिसाइड करो कि सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो आप किस मुद्दे पर स्टार्ट करोगे, कब, कहाँ और कैसे स्टार्ट करोगे। और 26 जनवरी 1930 का दिन इस लाहौर अधिवेशन में घोषित किया गया कि इस दिन पूरे राष्ट्र में स्वतंत्रता दिवस के रूप में जो है वो मनाया जाएगा। मतलब जो 26 जनवरी 1930 का दिन होगा उस दिन हम पूरे भारत वाले लोग जो है वो स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएंगे। फिर 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की रात को, उनतीस की रात को मतलब 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जब लाहौर अधिवेशन जो है समाप्त होता है, जस्ट उसी रात को जो है वो कांग्रेस के द्वारा रावी नदी के तट पर इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाए गए और भारतीय तिरंगा झंडा जो है वो फहराया गया। फिर 26 जनवरी 1930 का दिन आया। उस दिन पूरे भारतीयों ने स्वतंत्रता की शपथ ग्रहण की। पूरे राष्ट्र में जगह जगह सभाओं का आयोजन किया गया। सभी लोगों ने सामूहिक रूप से स्वतंत्रता की शपथ ली। गांव कस्बों में सभाएं आयोजित की गई और स्थानीय जो भाषा है, मतलब जो गांव के लोग थे, जो लोकल लैंग्वेज जानते थे, जो अपनी अपनी लैंग्वेज थी सभी की, उन्होंने अपनी अपनी लैंग्वेज में भारतीय स्वतंत्रता की शपथ ली और साथ ही साथ तिरंगा झंडा भी फहराया। 26 जनवरी 1930 का दिन आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट था हमारे लिए, क्योंकि उस दिन हमने स्वतंत्रता को की को का जो है जश्न मनाया था। और आज भी आप देखते हो कि 26 जनवरी को ही हमने अपना संविधान लागू किया था और 26 जनवरी को आज हम जो है वो गणतंत्र दिवस मनाते हैं। वो क्यों मनाते हैं? क्योंकि हमने 26 जनवरी के दिन ही सबसे पहले जो स्वतंत्रता दिवस का जश्न मनाया था, इसलिए हम 26 जनवरी के दिन को ही चुन हमने आगे चुना कि हम 26 जनवरी को ही अपना संविधान लागू करेंगे और 26 जनवरी को ही हम गणतंत्र दिवस को मनाएंगे। अब हम देखते हैं कि जो शपथ लोगों ने ली उसमें क्या क्या लिखा हुआ था। उसमें था कि हम भारत स्वतंत्रता भारतीयों का अधिकार है, मतलब जो स्वतंत्रता है वो भारतीयों का राइट्स है और ब्रिटिश सरकार ने हमारी स्वतंत्रता हमसे छीनकर जो है हमारा शोषण किया है। ये तो आप सब लोग जानते ही हैं कि कांग्रेस जो ब्रिटिश थी उसने जो है भारतीय स्वतंत्रता को छीनकर जो है भारत का शोषण किया था और भारत को आर्थिक रूप से नष्ट कर दिया। मतलब भारत जो है एक टाइम में सोने की चिड़िया कहलाया करती थी और जब अंग्रेज भारत में आए तो अंग्रेजों के द्वारा भारत को लगातार लूटा गया, भारत का आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक हर तरह से शोषण किया और भारत को गरीब करके जो है वो छोड़कर चले गए। और इस शब्द के एंड में लिखा हुआ था कि इसलिए हम संकल्प लेते हैं कि पूर्ण स्वराज की स्थापना के लिए कांग्रेस समय समय पर जो निर्देश जारी निर्देश देगी उस हम उसका पूर्णतः पालन करेंगे। मतलब इस पूरी शब्द के एंड में लिखा था कि हम जो है वो शब्द लेते हैं कि जब भी, जब समय समय पर कांग्रेस जो है जो जो निर्देश देगी हम उसको फॉलो करेंगे, उसका पालन करेंगे, क्योंकि कांग्रेस जो है अब लगातार जो है पूरी पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज्य की स्थापना के लिए जो है वो वर्क कर रही है, काम कर रही है। सो गाइस ये हमारा एक छोटा सा टॉपिक था लेकिन इंपॉर्टेंट था। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।